नमस्कार आप देखरें तेजस 24 नियूस और मैं हूँ आपके साथ जोती कनोचिया आईए रूख करते हैं खबर क्यों किसानों ने आज 26 मैं को काला दिवस के रूप में मनाया जनपत रामपुर में आज भारती किसान यूनियन के जिलाकारले पर कई दरजन किसान एकटा हुए और आज की दिन को किसानों ने काला दिवस के रूप में मनाया किसान विरोधी कानून को लेकर देश का किसान पिछले 6 महिने से खुले आसमान के नीचे गाजी पोई बॉर्डर सिल्धू बॉर्डर पर बैटा है और वह इन तीनों क्रशी कानूनों को वापस लेने की मांग कर रहा है इसी को लेकर आज किसानों ने सरकार के खिलाफ विरोध प्रदर्शन कर आज 26 महिन को काला दिवस के रूप में मनाया हलांकि किसानों की सरकार का पुतला जलाने का भी कारक्रम था लेकिन प्रशासन ने उसको नाकाम कर दिया और पुतला छीन कर जिला प्रशासन के लोग ले गए वही जिला अद्यक्ष हसीब एहमत ने कहा किस सरकार अच्छे दिन का वाइदा करके सत्ता में आई लेकिन अच्छे दिन तो नहीं आए लेकिन चारो तरफ शब नजर आ रहे हैं और डेट को शमसान घाट बना दिया है करका सत्ता में पोचिति कि किसान डिली के चारो तरफ रफ बैटा है अच्छे दिन तो नहीं आया तो पूरा मुल्क संसां घाट जरूर बन गया जहां देखो मतलब लासे दीख रही हैं जहां देखो कवरें दीख रही हैं अस्पेताल में जाओ तो तो तमाम देडवोटी पड़ी हैं वो दिन देखने मिले हैं इसलिए काला दीवस मनाया पूरे भारत दोर में काला दीवस मनाया गया सरकार की जो गाइड लाइन है कि पचास आद्मियों से ज्यादा किसी को नहीं बुलाया गया है हर लोगों हर गाऊ में अपने घरों पर जंडे टैक्टों पर जंडे लगाएं वहारत सरकार का पुतला देहन किया गया इहीं तरीके से सब्सक्राइब कर दिया गया मगर हमारा काम हो गया जो प्ची पीशान-संगटन घंब कीशनी आप बोचित मोट्य में पूरा उसकतित संगतन है तरीके से बना रखी है, संग उनका है, भारतिय किसान संग उनका है, ऐसी बहुत यूंजिन सरकार की भी तो अपनी है, मंगर जो किसानों की ओर रिजन यूंजिन है, वो संयूक मोर्चे में जुड़ी हुई है, और बतलब पूरे भारत बड़ में काला दीवस मनाये गए। ऐसी ही खबर से जुड़ी रहने के लिए आप देखते रहें, तेजस 24 नियूज।